तो दोस्तों वीवो की वी सीरीज़ के दो न्यू अपकमिंग स्मार्टफोन आने वाले हैं, वो भी वी सीरीज़ के। तो दोस्तों अगर आप वीवो के अपकमिंग स्मार्टफोन का वेट करते हैं, वो भी वी सीरीज़ का अगर आप इंटरेस्टिंग रखते हैं, तो यहाँ पर दो स्मार्टफोन आने वाले हैं, वीवो का वी ट्वेंटी टू और दूसरा स्मार्टफोन होगा वीवो का वी ट्वेंटी टू प्रो। तो दोस्तों स्मार्टफोन में आपको मिलने वाला है इस बार seven thousand two hundred fifty M H का एक बिग बैटरी का सपोर्ट और उसी के साथ यहाँ पर आपको सिक्सटी फोर मेगा पिक्सल का क्वाड रियर कैमरा जो कि गिम्बल पैटर्न में आता है, जैसे आपकी आइस मूवमेंट होती है उसी प्रकार से स्मार्टफोन का जो कैमरा है वो भी मूवमेंट होता है इधर उधर। और उसी के साथ यहाँ पर आपको मिलने वाला है इस बार स्मार्टफोन में स्नैपड्रैगन का एट ट्रिपल वाला प्रोसेसर जो कि फाइव जी है। तो दोस्तों चलिए इस वीडियो में हम बात कर लेते हैं वीवो के वी ट्वेंटी टू प्रो के बारे में, इसकी स्पेसिफिकेशन के बारे में, प्राइस के बारे में और इंडिया में कब तक आएगा। तो दोस्तों जानकारी के लिए वीडियो में एंड तक जुड़े रहें और दोस्तों वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है तो प्लीज़ वीडियो पर एक एक लाइक जरूर करें। दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं स्मार्टफोन के डिजाइन के बारे में। तो दोस्तों आपको बैक साइड पर यहाँ पर ग्लास बैक देखने को मिलेगा जो कि ग्लोसिव ग्रिडी फिनिशिंग के साथ आता है और जिसका डिजाइन है वो वीवो के एक्स फिफ्टी प्रो जैसा देखने को मिलता है। और बैक साइड पर यहाँ पर आपको क्वाड रियर कैमरा मिलेगा जो कि गिम्बल पैटर्न के साथ आता है। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं स्मार्टफोन के प्रोसेसर के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पर आपको Qualcomm की तरफ से न्यू प्रोसेसर ऑफर किया गया है इस बार स्मार्टफोन में, स्नैपड्रैगन का एट ट्रिपल वाला प्रोसेसर जो कि फाइव जी को सपोर्ट करता है और इसकी टक्कर का अभी कोई भी प्रोसेसर नहीं है स्नैपड्रैगन की तरफ से। और यहाँ पर आपको एकदम लेटेस्ट प्रोसेसर देखने को मिल जाता है जो कि दोस्तों ये ऑक्टो कोर प्रोसेसर है। इसकी फ्रीक्वेंसी आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिलती है जो कि टू पॉइंट थ्री गीगाहर्ट्ज़ पर क्लॉक है। और यहीं पर आपको इस फोन में एंड्रॉइड इलेवन का सपोर्ट मिल जाएगा और यहाँ आपको फन टच ओएस देखने को मिलेगा वीवो की तरफ से जो कि काफ़ी यूआई कस्टमाइज देखने को मिलेगा। और साथ ही में आपको यहाँ पर L P D R five X RAM का सपोर्ट भी देखने को मिल जाएगा। और अब बात करते हैं स्मार्टफोन के रैम वेरिएंट के बारे में। तो यहाँ पर आपको ये फ़ोन जो है वो तीन रैम वेरिएंट में देखने को मिलेगा, six G B RAM one twenty eight G B और एक eight G B RAM one twenty eight G B और एक आपको मिलेगा वेरिएंट वो तीसरा जो वेरिएंट है twelve G B two fifty six G B के साथ। तो इतना कुछ देखने को मिलता है आपको यहाँ पर। और दोस्तों बात कर लेते हैं स्मार्टफोन के कैमराज के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पर आपको मैंने बताया था कि आपको बैक साइड पर यहाँ पर सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का क्वाड रियर कैमरा मिलेगा जो कि आपको गिम्बल पैटर्न में देखने को मिलता है कैमरा। जैसे आपके आइस मूवमेंट होती है उसी प्रकार से स्मार्टफोन का जो कैमरा है वो भी इधर उधर मूवमेंट होता है और उसी प्रकार से आपकी पिक्चर्स और फोटो लेता है। तो यहाँ पर आपको गिम्बल पैटर्न में देखने को मिलता है स्मार्टफोन। तो यहाँ पर आपको सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा मिलता है, तेरह मेगापिक्सल का वाइड एंगल है, आठ मेगापिक्सल का आपको टेलीफोटो के लिए दिया गया है और पाँच मेगापिक्सल का आपको डेप्थ सेंसर दिया गया है। तो आपको यहाँ पर कैमरे की क्लैरिटी काफ़ी अच्छी दी गई है बैक साइड की। और अब बात करते हैं स्मार्टफोन के फ्रंट कैमरे के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पर आपको बैक साइड पर और फ्रंट कैमरा जो है आपको आपको डुअल दिया गया है जो कि वीवो वी ट्वेंटी प्रो में दिया गया था। फोर्टी फोर मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा है, आठ मेगापिक्सल का वाइड एंगल है जिससे आप फोर की रिकॉर्डिंग कर सकते हैं और पिक्चर्स काफ़ी अच्छी देखने को मिलती है फ्रंट कैमरे की वीवो से। दोस्तों अब बात कर लेते हैं स्मार्टफोन के डिस्प्ले के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पर आपको डिस्प्ले के बारे में बताने से पहले दोस्तों वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है तो प्लीज़ वीडियो पर एक एक लाइक जरूर करें। तो दोस्तों यहाँ पर आपको डिस्प्ले साइज जो दी गई है वो सिक्स पॉइंट फोर इंच की दी गई है जो कि आपको full H D plus E I pro AMOLED screen दी गई है। तो डेफिनेटली यहाँ पर आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट का सपोर्ट भी देखने को मिल जाएगा। और यहीं पर जो आपको डिस्प्ले है वो बेजल देखने को मिलती है जिसका एक्सेप्ट रेशो आपको ट्वेंटी पॉइंट नाइन देखने को मिल जाता है।
और अब बात करते हैं स्मार्टफोन के बैटरी लाइफ के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पर आपको बताया गया था आपको seven thousand two hundred fifty M H का बैटरी मिलेगा, जो कि थर्टी थ्री वॉट के फास्ट चार्जिंग आता है। तो इतना कुछ देखने को मिलता है आपको। उसी के साथ आपको type C port, mic three point five audio jack का सपोर्ट भी देखने को मिल जाएगा। और यहीं पर आपको हाइब्रिड सिम स्लॉट देखने को मिलेगा, यानी दो सिम आप लगा सकते हो। और यहाँ पर आपको कोई भी डेडिकेटेड स्लॉट का सपोर्ट देखने को नहीं मिलेगा, यानी माइक्रो एस डी कार्ड आप नहीं लगा सकते, तो यही कमी है इस फोन में। और अब बात करते हैं स्मार्टफोन के लॉन्च डेट के बारे में। तो दोस्तों बताया जा रहा है कि ये अप्रैल के मिड में ये स्मार्टफोन देखने को मिल सकता है इंडिया में। और अब बात करते हैं स्मार्टफोन के प्राइसिंग के बारे में। तो इसका स्टार्टिंग प्राइस जो है सिक्स जी वाला वो आपको तेईस हज़ार रुपये के आसपास देखने को मिलेगा, और जो इसका आपको एट जी वाला प्राइस है उसका आपको पच्चीस हज़ार रुपये के आसपास, और जो आपको हाई वेरिएंट देखने को मिलेगा ट्वेल्व जी वाला उसका प्राइस जो होगा वो तीस हज़ार रुपये के आसपास देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों इतना कुछ देखने को मिलता है आपको वीवो वी ट्वेंटी प्रो में। तो दोस्तों आप कमेंट कर बताइए कि आपको ये न्यूज़ अच्छी लगी, क्या आप इस फोन को खरीदेंगे, क्या आप स्मार्टफोन का वेट करेंगे, कमेंट में जाना चाहेंगे। और इसी इंटरेस्टिंग वीडियो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन पर क्लिक करके और सेलेक्ट कर लीजिएगा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम दोस्तों।